So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हो तो गाइस आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। स्टॉक मार्केट इन इसका नाम है। इस चैनल की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइस करते हैं वीडियो को कंटिन्यू, और आज इस वीडियो में बात होंगी IRFC, IRCTC split share और DIVIDEND SHARE की। सो गाइस वीडियो की शुरुआत IRFC के साथ हम करने वाले हैं। स्टॉक में अगर देखें तो मॉर्निंग में स्टॉक यहाँ पर अच्छे रिटर्न्स देता हुआ नजर आ रहा था, सत्ताईस रुपये साठ पैसे तक के अराउंड स्टॉक चले गया था, बट बाद में स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिली। मॉर्निंग में मार्केट ने भी गैप अप ओपनिंग दी, अच्छा खासा मार्केट ऊपर जा रहा था, बट उसके बाद अगर देखें तो गिरावट आनी स्टार्ट हो गई और लास्ट एंड काफ़ी हद तक मार्केट गिर चुका है। यहाँ पर अगर देखिएगा यूएस मार्केट भी डाउन है, यूरोपियन मार्केट भी डाउन है, इस वजह से यहाँ पर इंडियन मार्केट पे भी काफ़ी बुरा इम्पैक्ट पड़ा है। बट वही अगर देखें IRFC एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है, जहाँ से स्टॉक ऊपर की ओर रैली कंटिन्यू कर सकता है। स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी 27.15 रुपीज़ के अराउंड। यहाँ पर आप देखोगे 0.18% तक की बढ़त हमें देखने को मिलती है। वही आप देखोगे तो फाइव डेज़ के टाइम फ्रेम पर शेयर में क्या देखने को मिलता है, तो फाइव डेज़ में स्टॉक 1.15 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर गिर चुका है, 4.06% के बेसिस पे एक गिरावट है। और वही अगर देखें वन मंथ में तो स्टॉक 2.65 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया है 8.89% के बेसिस पे। और वही अगर देखें गए तो सिक्स मंथ में ये शेयर 5.15 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया है। और स्टॉक में एक सपोर्ट यहाँ पर नजर आता है, जहाँ से सपोर्ट लेके स्टॉक आगे कंटिन्यू कर रहा है, बट ऊपर से एक ब्रेकआउट की भी हमें ज़रूरत है। जब तक ब्रेकआउट नहीं मिलता ये इसी रेंज में घूमता रहेगा। और यहाँ पर वॉल्यूम देख लेते हैं। वॉल्यूम की बात करें तो 94 लाख के अराउंड यहाँ पर स्टॉक में आज डिलीवरीज उठाई गई है। अब तक की सबसे कम डिलीवरी स्टॉक में उठाई गई है, क्योंकि पिछले कुछ सीजन से स्टॉक में बेहतरीन वॉल्यूम के साथ यहाँ पर ट्रेड्स लिए जा रहे थे, बट आज की बात कर ले तो काफ़ी कम है 94 लाख। बट वही यस्टरडे की बात करूँ तो 2 करोड़ के अराउंड की डिलीवरी स्टॉक में उठाई गई थी। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की मैं बात करूँ तो यहाँ पर 100% लोग हैं जो स्टॉक में हमें बाय करने के लिए कह रहे हैं। और कल भी अगर देखें तो 90 प्लस लोग पॉजिटिव थे और स्टॉक में लेवल्स ही कुछ इस तरीके के बन रहे हैं। यहाँ पर कल ही हमने डिस्कस किया था कि स्टॉक भले ही गिर रहा हो, बट एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट इसने यहाँ पर लिया है। सो, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट लेके एक अच्छा मोमेंटम बताया था, ऑलमोस्ट ये twenty nine point fifty rupees के अराउंड के टारगेट इसने अचीव किए थे, बट उसके बाद ये स्टॉक नीचे आना स्टार्ट हुआ। यहाँ पर एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न इसने क्रिएट किया, यहाँ पर एक ब्रेकडाउन हमें देखने को मिला, बट ब्रेकडाउन के बाद भी हमने एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि भले ही ब्रेकडाउन आ जाए बट स्टॉक में एक सपोर्ट है नीचे की ओर और वही से सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है, और वो चीज़ हमें देखने को यहाँ पर मिल भी रही है। स्टॉक ने बिल्कुल यहाँ पर सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेते से ही स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है।
तो ऊपर अगर इसे और कंटिन्यू करना है अपनी रैली तो यहाँ पर सत्ताईस रुपये पचास पैसे का जो ये लेवल है इसे ब्रेक करना होगा, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन लेवल है। क्योंकि यहाँ पर स्टॉक अगर देखें तो पहले कई बार इस पर्टिकुलर रेंज से रिजेक्शन ले चुका है, तो जब तक इस लेवल को ये ब्रेक नहीं करता तब तक यहाँ पर एक अच्छी रैली नहीं आएगी। और बड़े टाइम फ्रेम पर भी अगर हम देखें तो बिल्कुल सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है, बट वही अगर देखें तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर प्रेशर है twenty six point thirty five rupees के अराउंड आने का, क्योंकि वो लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइस वहाँ पर अगर स्टॉक आता है तो ये रेंज बिल्कुल ब्रेक होगी और यहाँ पर सस्टेन करके एक और बड़े मोमेंटम से यहाँ पर आ सकते हैं। तो गाइस ये twenty six point thirty five rupees का लेवल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक में यहाँ से गिरावट थी, यहाँ से गिरावट थी और यहाँ से कई बार स्टॉक ने इन पर्टिकुलर रेंज से गिरावट ली है और यहाँ पर आप देखोगे तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी नज़र आते हैं। उसके बाद स्टॉक में यहाँ पर आप देखोगे एक ब्रेकआउट नज़र आता है, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया और यहाँ से एक फॉल स्टॉक ने क्रिएट कर दिया। यहाँ पर बिल्कुल एक रिजेक्शन मिले थे, ऑलमोस्ट यहाँ पर दो बार रिजेक्शन मिले हैं thirty six point twenty five rupees के लेवल पे और twenty six point thirty five rupees के लेवल पे ही अगर आप सपोर्ट ले लेता है तो स्टॉक में बिल्कुल ऊपर के लेवल ईजी तरीके से अचीव होते हुए हमें नज़र आ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गाइज यहाँ पर Indian railway catering and tourism corporation limited यानी IRCTC की। तो IRCTC की बात करें तो six hundred and six point thirty five rupees के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। स्टॉक में रिटर्न्स की बात करें तो तीन रुपये तक की एक अच्छी बढ़त भी इस शेयर में देखने को हमें मिल जाती है ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट के बेसिस पे। वही बात कर लें तो यहाँ पर फाइव डेज़ में स्टॉक अगर आप देखो thirteen point sixty five rupees के अराउंड यहाँ पर गिरता हुआ नज़र आया है। वही अगर आप देखो तो स्टॉक में हम वेट कर रहे हैं कब ब्रेकआउट का भी, जब तक ब्रेकआउट नहीं मिलता, यहाँ पर ब्रेकआउट हमें मिल चुका है, सॉरी आज ब्रेकआउट हमें मिल चुका है और स्टॉक यहाँ से एक अच्छे मोमेंटम के लिए रेडी है। और जो टारगेट हमारे होने वाले एक सौ बीस रुपये के अराउंड के रह सकते हैं, ईजी तरीके से ये टारगेट अचीव होते हुए नज़र हमें आने वाले हैं गाइस। वही अगर देखें तो स्टॉक में ये बिल्कुल यहाँ पर लो तक आ गया है और काफ़ी लोग इसमें इंटरेस्ट अपना बताएंगे, खरीदने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एक महीने में स्टॉक चालीस रुपये गिर चुका है, छः महीने में शेयर छियानवे रुपये तक गिर चुका है। वॉल्यूम की बात करें आज छः लाख के अराउंड की डिलीवरीज उठाई गई थी, अगर ग्यारह लाख के अराउंड की डिलीवरीज उठाई गई थी इस शेयर में। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े कल ज़्यादा नेगेटिव नज़र आ रहे थे, बट आज ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की मैं बात कर लूँ तो सेवेंटी फाइव परसेंट जो लोग हैं ऐसे शेयर में यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं। सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों की ओर से स्टॉक में बाय करने के लिए कहा जा रहा है और यहाँ पर देखें तो ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग हैं जो यहाँ पर सेल करने के लिए भी कह रहे हैं। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है।
लेवल्स की बात करें तो यहाँ पर एक falling wedge type pattern stock में हमें देखने को मिला। कल ही हमने डिस्कस किया था और कल ही एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि एक ब्रेकआउट आएगा। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक सस्टेन कर सकता है, ऊपर जा रहा है। बिल्कुल यहाँ पर सस्टेन इसने किया और अब यहाँ से मोमेंटम मिल रहा है। और यहाँ पर भी अगर ट्रेड लाइन बनाओ तो एक ब्रेकआउट हमें मिल चुका है। यहाँ पर भी ट्रेड लाइन बनाओ तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट हो रहा है। और यहाँ से जो टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं वो अगर देखें तो एक सौ बीस रुपये के अराउंड के टारगेट ईजी तरीके से अचीव हो सकते हैं। बड़े टाइम फ्रेम पर यानी थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर अगर देखें, स्टॉक में बिल्कुल एक ब्रेकडाउन आया था यहाँ से, बिल्कुल एक फॉल देखने को मिला। उस फॉल को भी हमने कैच किया था, बट उसके बाद आप देखो तो स्टॉक में हमें कहीं ना कहीं लग रहा था कि एक सपोर्ट यहाँ से ले सकता है और सपोर्ट देखने को मिला भी, क्योंकि यहाँ पर पहले एक कंसोलिडेट कर ऑलरेडी एक जंप लगा चुका था और उसके बाद यहाँ से गिरा और यहीं से सपोर्ट लेके फिर से ऊपर की ओर जा रहा है। तो ये चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। सो गाइस, अगर आप टेक्निकल्स नहीं करना चाहते तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, डे वन में स्टॉक ने यहाँ पर एक सपोर्ट दिया था। सपोर्ट के बाद स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिला। फिर उसके बाद स्टॉक में गई गिरावट, क्योंकि ऊपर से एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शंस भी हमें देखने को मिल रहे थे। फिर गिरावट के बाद स्टॉक फिर से ऊपर की ओर गया, फिर यहाँ से रिजेक्शन लेके नीचे आया, फिर यहाँ पर लिया एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, फिर यहाँ पर ले रहा एक सपोर्ट। तो यहाँ पर कई बार ए लेवल्स पे सपोर्ट ले चुका है, तो ए लेवल भी ब्रेक होना इंपॉर्टेंट है। लेवल ब्रेक होता है तो ईजी तरीके से छः सौ साठ रुपये के अराउंड के आंकड़े भी अचीव कर सकता है। अब बात कर लेते हैं गाइस स्प्लिट शेयर की। विवांजा बायोसाइंसेस लिमिटेड इसका नाम है, फार्मास्यूटिकल ड्रग कंपनी है। Two hundred and seven point eighty rupees का ये शेयर है। वही आप देखोगे तो स्प्लिट होने वाला है ten is to ten is to one में। अगर आपके पास कंपनी का एक शेयर है तो वो दस शेयर में यहाँ पर टूटने वाला है, तो एक अच्छी बात है। और साथ ही एक DIVIDEND SHARE भी है। एबीपी इंडिया लिमिटेड की बात कर ले तो यहाँ पर three point three thousand two hundred and ninety six rupees का शेयर और पाँच रुपये पचास पैसे पर इक्विटी शेयर आपको मिलने वाला है। Two hundred and seventy five company की ओर से परसेंट कंपनी की ओर से अनाउंसमेंट किया गया है। फाइनल DIVIDEND दिया जा रहा है सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस से पहले बाय करते हो तो आपको ये DIVIDEND का फ़ायदा हो जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। और गाइस अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.